तो यार हलो गाई स्वागत आपका एक और नीव वीडियो में तो जासा के सामने आप देखे रहे हैं पलसर का न्यू प्रोड़क्ट पलसर P150 तो इसका आज हम रिवीव करने वाले कैस की प्राइज है, माईलेज, फीचर्स वगेरा सारी इंफोर्मिशन आपको इस वीडियो म से जरूर देखना, तो ये बाइक जहाजा में प्रोड़ वगेरा सब कुछ आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप चेक आउट कर सकते और शोरूम पर जाकर आप सारी इंक्वाइरी कर सकते बाइक का टेज राइव वगेरा ले सकते हैं, तो चलिए वीडियो को श प्रंट में यापर आपको मिल जाता है, 260 mm का टिस्क ब्रेक, विद शिंगल चैनल ABS, तो ABS होने की वज़े से यापर आपको सेप और काफी बेटर ब्रेकिंग रिस्पॉंस 100% मिलने माला है, तो फ्रंट टायर साइज यापर आपको मिल जाती है, 80 x 117 इंच ऐलाई वील के प्लस पॉइंट भी है, वो आपको आगे पता चल नहीं माला है, तो ऐलोई वील्स पर यहापर आपको जो रिम स्टिकर भी मिल जाते है, बाइक से बाइक का लुक और भी जादा अट्रेक्टिव लगता है, जैसा कि आपको देखी सकते है, तो पलसर P150 में आपको मिल जाता है, फुनली LED प्रोजेक्टर हेडलाइट वीद डी आरेल, तो जैसा कि फ्रंट लुक है, यानि कि हेडलाइट का लुक आप देख सकते हैं, आपको लो बीम, हाई बीम, यह सब मिल जाता है, तो प्रोजेक्टर हेडलाइट होने के वज़े से आपको जो है, नाइट में काफ आपको LED इंडिकेटर नहीं मिलते हैं, बल भी मिलते हैं, लेकिन मेरे इसाब से यह बाइक के लुक को जादा खराब नहीं करते हैं, तो यह काफी अच्छी बात है, तो यार टोटल फ्रंट लुक यहापर आप देखे सकते हैं, यहापर आपको जो है प्रोजेक्टर हेडला लगते हैं, और उसके साथ ही आप बाइक का टोटल लुक यहापर देखे सकते हैं, बाइक में जो ग्रापिक्स मिलते हैं, कलर कॉम्बिनेशन वगेरा, तो लुकिंग इससे जो है, मेरे साब से बहुत ही जादा एट्रेक्टिव और खतरनाक लगती है, तो पलसर P150 का और भी जादा एट्रेक्टिव लगता है, कलर कॉम्बिनेशन वगेरा यहाँ पर जो है, काफी सही है, तो फ्यूल टैंक कैपसिटी की बात करें, तो यहाँ पर आपको जो है 14 लीटर की फ्यूल टैंक कैपसिटी मिल जाती है, जो की काफी सही है, माइलेज के अगर मत करें पर आपको जो है 45 से 50 के असपास माइलेज मिल सकता है, तो यार टैंक पर आपको मिल जाता है काफी जादा है जो की है, मुबाइल चार्जिंग जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पर आप एजली अपना मुबाइल कभी भी कही भी चार्ज कर सकते हैं, तो लेप्ट एंड साइड में आपर स्वीचेज जैसे कि आपको जो है पासिंग स्वीच लो बीम, हाई बीम, इंडिकेटर, हाण यह सारे स्वीचेज मिल जाता है, तो यार मेटर कॉंसल की अगर बात करें तो मेटर कॉंसल यहाँ पर आपको मिल जाता है, पलसर वाला एनलोग प्लस डिजिट जिसमां को काफी सारी इइन्पर्मेशन, काफी सारे फीचेस मिल जाते है, जैसा कि यहाँ पर आपको एक बड़ा सा आफ्रमेटर, मेटर में आपको जो है कुछ lights मिल जाते हैं जैसे कि side stand की warning, battery indicator यहाँ पर आपको जोए engine malfunction light, high beam, low beam, rpm light, abs light, neutral light और indicator यहाँ पर आपको जोए meter में यह सारे lights मिल जाते हैं जैसा कि आप देखी सकते हैं features के अगर हम बात करें तो जैसे कि आप screen पे देखी सकते हैं यहाँ पर आपको gear position indicator, speed up meter में देख सकते हैं, time up meter में देख सकते हैं, यहाँ पर आपको digital fuel meter मिल जाता है, trip option, trip A, trip B, यह जोए दो आपको trip option मिल जाते हैं, distance to empty और भी ऐसे जोए आपको काफी सारे helpful features इसके analog plus digital meter में म comment करते हैं, तो एक detail video आपको जल्दी देखने को मिल जाएगा, तो चलिए एक बार exhaust और engine का sound सुन लेते हैं, जिस आपको बाग के engine के बारे में काफी कश पाता चल जाएगा, तो जैसा कि आप meter में देख सकते हैं, यहाँ पर जोए अगर kill switch आप हो जाता है, यानि कि हम kill switch को आप कर देते हैं, तो meter में जो features होते हैं, वो दिखना बंद हो जाता है, features आपर show नहीं होते उस time, तो यहाँ पर आपको 150cc बाइक में जोए kick मिल जाती है, कभी अगर जोए सा जिसका sound आपने सुनी लिया है, तो sound मेरे साब से तो काफी सही है यार, तो engine के अगर मात करें तो engine आपर मिल जाता है, 149.68cc का, जिससे power मिलती है, 14.5 PS, 8500 RPM पर, और torque आपर मिलता है, 13.5 NM का, 6000 RPM तो no doubt आपको जोए काफी बेटरे आपर performance मिलने वाला है, तो जैसा कि आप द मिल जाता है, जिस पर आपको जोए graphics work देखने को मिल जाएगा, looking और भी जोए, इस से ज़्यादा बेटर लगती है, क्योंकि engine काउल होने के विज़े से बाइक जोए, एक complete वाला feel हमें देती है, तो horn यापर आपको जोए single मिल जाता है, जिसका sound कुछ ऐसा है, तो rear में आपको जोए मिल जाता है, mono suspension, rear tire size के अगर मात करेती हापर आपको 100 by 90, 17 inches alloy wheel के साथ ही आपर आपको tube less tire मिल जाता है, tire size यहापर आपको 125 CC बाइक वाली मिल जाती है, जैसे कि Pulsar 125 में भी आपको यही tire size देखने को मिल जाएगे, तो यहापर जोए bike का look इस वज़े से थोड़ा सा खराब हो जाता है, लेकिन इसका plus point यह tire size होने के वज़े से आपको जोए काफी better mileage मिल जाता है, company ने जोए यही सोच कर इस bike में जोए यह tire size एड़ किये, क्योंकि company यहापर चाहती है कि customer को बागी सारी चीज़ों के साथ साथ mileage भी इस bike से काफी better मिले, तो उस वज़े से यहापर आपको यह tire size देखने को मिल जाती है, तो rear में यहापर आपको जोए इस model में disc नहीं मिलता, अगर आपको rear में भी disc चाहिए तो आपके बास option हो जाता है, लेकिन इस model में आपको यहापर आप देखी सकते हैं, रिंग मिल जाती है, RLP sensor की, जिससे होता है कि हम जब भी brake apply करते हैं, तो bike की speed calculate होने के बादी हमारी brake लगती है इस sensor की वज़े से, तो RLP sensor की वज़े से यहापर आपको काफी better यहापर braking देखने को मिल जाती है, काफी better आपको यहापर braking response मिलने वाला है, तो जैसा कि आप यहापर देखे सकते हैं, यह सिंगल seat वाला model है, तो इसमें आपको काफी सही long and really comfortable seat मिल जाती है, back body part पर जैसा कि आप देख सकते हैं, यहापर आपको ग्राफिक्स वर्प देखने को मिल जाएगा और यहापर आपको जोए P150 की बैचिंग sticker में यानि के stick ring में देखने को मिल जाएगे, और यहापर आपको जोए grab rail भी मिल जाता है, पिलियन को पकड़ने के लिए, पिलियन की safety के लिए, तो टेल लाइट का लुक आप देखे सकते हैं, यहापर आपको जोए LED में टेल लाइट मिल जाती है, अगेन यहापर आपको जोए bulb में indicator मिल जाते है, नमबर प्लेट के लिए यहापर आपको जोए halogen light मिल जाती है, तो जैसा के आप देख सकते हैं, यहापर आपको लेडीज पूटरे, साड़ी गार्ड वगेरा, यह सब कुछ मिल जाता है, open chain यहापर आपको मिल जाती है, बाइक में आपको मिलते है, five speed gearbox याने की पाच गियर यहापर आपको, बाइक में मिलते है, one down, four up, साथ ही आपको यहापर जोए side stand engine का top safety feature भी मिल जाता है, बाइक गियर में है, बाइक का stand नीच है, तो तब जोए बाइक start नहीं होती, तो काफी सही और मजबूत यहापर जाता है, जो की ज़रूरी भी है, तो seat height के अगर बात करें, तो 790 mm यहापर आपको seat height मिल जाती, weight आपको यहापर बाइक का मिलता है, 114 kg, sorry, 140 kg, crown clearance यहापर आपको मिल जाता है, 165 mm, तो बाइक में जोए आपको काफी कुछ बेटर मिल जाता है, जिसकी information आपको मिल ली चु बेटर के साथ साथ है, पर आपको जोए थोड़ी बहुत कम हिया, कुछ problems भी मिल जाता है, जो कि आपको हर बाइक में मिल नहीं है, तो बाइक आपको कैसे लगी, क्या आप इस बाइक को purchase करना चाहेंगे, या फिर नहीं बाइक में आपको क्या बेटर लगा, क्या कम लगा, सब कुछ जो है, आप कमेंट करके बता सकते है, तो इस बाइक से आपको 125 से 130 के असपास, टॉप स्पीड मिल सकते हैं, अब टॉप स्पीड जो है, राइडर पर और situation पर, रोड कंडिशन पर जो है, काफी जाधा depend करती है, तो 125 से 130 के असपास आपको टॉप स्पीड मिल सकत जाएगे, थोड़े बहुत difference देखने को मिल जाएगे, प्राइस में आपको difference देखने को मिल जाएगा, तो इस model की on-road price हमारे आपर देखने को मिल जाती है, 144,000 के आसपास बाकी price में जो is state by state difference जारूर होता है, तो यार ये वीडियो और information अगर आपको अच्छी लगती है, helpful पुल लगती है तो आप वेजिव लाइक जारू से करते है न अगर आप नए है तो चैनल को सब्सक्राब भी जारू से करते हैंessional बैक से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए है तो जल्दी पलेंगे किसी और वीडियो में वीडियो को यातक द्यान से देखने के लिए तैंक यू सो मुच लवी गाइज